नमस्कार दोस्तों, आज बात करूंगा Jupiter Personal Loan के बारे में। आपको बता दूं कि वहां पर मेरी क्रेडिट लिमिट जो है वो पर्सनल लोन की भी इंक्रीज कर दी गई है। उसी के बारे में बात करूंगा इस वीडियो में डिटेल में और कितने दिन में इंक्रीज हुई है उसके बारे में भी। आपको बता दूं कि जो क्रेडिट लिमिट है मेरी अभी वहां पर पचासी हज़ार रुपये हो गई है और क्रेडिट लिमिट की मैं अगर बात करूँ तो तीस हज़ार रुपये क्रेडिट लिमिट जो है मेरी वो बढ़ी है पर्सनल लोन में। उसके बारे में डिटेल में इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। वीडियो पहली बार देखो तो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब। यहाँ पर आप स्क्रीन देखिए और स्क्रीन में आपको दिख रहा होगा कि पहले वहाँ पे मेरा पचपन हज़ार की क्रेडिट लिमिट थी जो आ, पर्सनल लोन था। Jupiter app में जो लोन वाला सेक्शन है वहाँ पे आपको दो लोन मिलते हैं, मिनी लोन मिलता है और एक पर्सनल लोन मिलता है। तो वहीं पर मुझे पर, आ, मिनी लोन में भी आपने पिछली वीडियो में देखा होगा क्रेडिट लिमिट जो है वो मेरी इंक्रीज़ हुई है और साथ ही साथ आपने ये भी देखा होगा कि वहाँ पर जो लिमिट है वो मिनी लोन की जो है वो तीसरी बार अपडेट हुई थी, या ये कह लीजिए कि तीसरी बार बढ़ी थी। और पर्सनल लोन की मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा कि पहले मेरी वहाँ पे पचपन हज़ार की थी और अब आपको दिखाना चाहूँगा वहाँ पर मेरी पचासी हज़ार रुपये की लोन की जो लिमिट है वो आपको देखने को मिल रही होगी। और अगर आप उसको देखेंगे तो पहले पचपन थी और अभी पचासी है, तो लगभग तीस हज़ार, लगभग क्या मतलब तीस हज़ार की क्रेडिट लिमिट जो है वो पर्सनल लोन की मेरी बढ़ी है। और साथ ही साथ आपको ये बता दूं कि ये कितने दिन में बढ़ा है, तो मैं चार से पाँच महीने से जो लोन वाला सेक्शन है उसको यूज़ कर रहा हूँ, यानी कि मिनी लोन ले रहा हूँ, तो उसकी वजह से शायद यहाँ पर भी क्रेडिट लिमिट इंक्रीज़ होती हुई नज़र मुझे आ रही है। और साथ ही साथ वहाँ पे जब मैंने लोन लिया था मिनी लोन में तो उसको रीपेमेंट भी किया था। तो जो आप कह सकते हैं वो ये है कि तीन चार महीने हो गए हैं मुझे इसको यूज़ करते हुए, या जो लोन सेक्शन है जब से आया था वहाँ से तब से मैं यहाँ पर से लोन लेता हूँ और रीपेमेंट करता हूँ मिनी वाले में, क्योंकि उसमें एक महीने के लिए लेता हूँ और अगर रिक्वायरमेंट नहीं रहती है तो नहीं लेता हूँ। तो अभी इस महीने नहीं है तो मैंने नहीं लिया है, लेकिन मुझे जो लगता है कि उसके वजह से ही रीपेमेंट करने की वजह से मिनी लोन को यहाँ पे पर्सनल लोन का जो अमाउंट है, क्रेडिट लिमिट है, वो इंक्रीज़ हुई है। और साथ ही साथ ये भी बताना चाहूँगा आपको कि जो आ, पहले वहाँ पे इंटरेस्ट रेट था, इससे पहले आपने शायद वो वीडियो देखी होगी, पहले बाईस परसेंट का वहाँ पे इंटरेस्ट रेट था, अभी इन्होंने चार परसेंट उसको कम किया है और अठारह परसेंट इंटरेस्ट के साथ आपको पर्सनल लोन दे रहे हैं। तो अभी फ़िलहाल आपको बता दूं कि यहाँ पर मेरी तीस हज़ार की जो क्रेडिट लिमिट है वो इंक्रीज़ हुई है पर्सनल लोन में, Jupiter loan जो है जहाँ पर आपको लोन मिल जाता है वहाँ पर। और अगर आपको इंक्रीज़ करना है तो मैं यही सजेशन करना चाहूँगा या फिर ये कहना चाहूँगा कि आपको जो मिनी वाला सेक्शन है जुपिटर मिनी लोन, वहाँ पे आप लोन लीजिए और उसको रीपेमेंट करिए, तो आपकी वहाँ पर भी क्रेडिट लिमिट इंक्रीज़ हुई आपको दिख जाएगी। आपने पिछली वीडियो में देखा होगा मेरी जो क्रेडिट लिमिट है वो मिनी लोन में हुई है और जो पर्सनल लोन है उसमें भी आपको क्रेडिट लिमिट इंक्रीज़ आपको दिख जाएगी कि वहाँ पर आपकी हो गई है।
तो इस तरह से आप अपनी क्रेडिट लिमिट जो है वो इंक्रीज कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना। अगर आपको क्रेडिट कार्ड चाहिए और आप सोच रहे हैं कि क्रेडिट कार्ड आप लें तो Instant Approval Link video के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा डिफरेंट बैंक के क्रेडिट कार्ड्स के, तो जाकर के आप अप्लाई कर सकते हैं। आपको अगर मुझसे कुछ कहना है या कुछ शेयर करना है या कुछ पूछना है तो आप मुझे Instagram पर भी मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं या फिर आप कह सकते हैं कि कनेक्ट हो सकते हैं Instagram पर, जो कि आईडी है at the rate Sharda Times. और Sharda Times ब्लॉग्स के नाम से एक यूट्यूब चैनल है जहाँ पे आपको ब्लॉग देखने को मिल जाता है, तो वो चैनल भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं जा करके, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और ये जो Jupiter app है उसका भी लिंक दे दूंगा, वहाँ पर भी आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलता है अगली वीडियो में। वीडियो पहली बार देख तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब।